लोकसभा चुनाओं को लेकर रभिवार को भाजपा का हुसेनाबाद बिधानसभा छेतर के भूत अस्तरिये करिकारताओं के बैठक आयोजित की गई है उक्त बैठक में पार्टी के परदेश आध्याक्ष सपुर मुख मंत्री बावुलाल मरांडी करेंगे सिर्कत उसमें वरलोकसभा चुनाओं में पार्टी परत्यासी बीडी राम की जीत सुनिशीत करने के लिए करिकारताओं में जोस भरेंगे उक्त जानकारी भाजपा के पलामु जिला अर्ध्याक्ष अमित तिवारी ने दी उसेनाबाद अर्ध्याच नरेंदर पांडे आधी भाजपान नेताओं ने जय जालिया वहीं जीला अर्ध्याक्ष ने बताये की परदेश अर्ध्याच बावुलाल मरांडी रभिवार सुबार एक गारे बजे हायदर नगर के हाई स्कूल मैदान में बूत हस्तरिय कारकाताओं के साथ बैठा करेंगे वहीं भाजपान नेता बिनोत कुमार सिंग ने कहा की पलामू लोकसभा छेतर में तेस मई को चुनाव है इस बार के चुनाव में हुसेनाबाद विजानसभा छेतर से भाजपा परत्यासी को तीन लाग से अधिक रिकोर्ड फोट मिलेगा जबकि पुरे पलामू संसद्य छेतर से पिछली बार का जीत के साथ रिकोर्ड भी टूटेगा पिछली बार बीडी राम जी को चार लाग से रिक फोट से जीते थे इस बार यह आकडा बढ़कर छो लाग के पार जाएगा उन्होंने कहा कि भाजपा ने चुनाव की आधि लडाई जीत लिया है उन्होंने कहा कि प्रधान मंतिर नरेंदर मोदी के निर्टूत में पिछले 10 साल के दोरान हुए काम और पलामू गडवा में सांसत के पर्यास से विभिन कारियों के बदोलत जनता पुन प्रधान मंतिर नरेंदर मोदी को पीम बनाने के लिए आतुर है